नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? बिहार सब इंस्पेक्टर की एक नई वैकेंसी आने वाली है, Bihar sub inspector in special branch. दोस्तों विशेष शाखा में सब इंस्पेक्टर की भर्ती होनी है और इसमें आपको जल्द ही आने वाले महीनों में वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो आपको उससे जुड़ी हुई बातें जरूर जाननी चाहिए, क्योंकि आपके लिए दोनों तरफ मौका रहेगा। एक तो ऐसे ये bihar daroga की भर्ती आती है और ये दोस्तों स्पेशल ब्रांच में जो हाल ही में इससे संबंधित नया रूल को लागू किया गया है, उसमें किस तरह से एग्जाम होगा, क्या योग्यता है, बहुत सारी बातें दोस्तों उसमें कही गई है जो मैं आपको बताने वाला हूं। और इससे जुड़ी अन्य जो महत्वपूर्ण बातें हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऐसे अन्य लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। तो दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग bihar daroga की तैयारी करते हैं और आपके लिए तो अब डबल मौका होगा, क्योंकि ये अलग ही कैडर है, क्लोज्ड कैडर है स्पेशल ब्रांच में, वहाँ पर आपको जो है वैकेंसी देखने को मिलने वाली है और नया रूल भी लागू कर दिया गया है 2024 इसी में ही। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे Bihar sub inspector recruitment close cadre की स्पेशल ब्रांच। जी हाँ दोस्तों, आपकी जो पोस्टिंग होगी वो स्पेशल ब्रांच में होगी और इसमें ही आपको हमेशा काम करना है। तो दोस्तों वैकेंसी की अगर हम बात करेंगे तो हज़ार प्लस वैकेंसी आने की उम्मीद है, क्योंकि नया नया ही ये पूरा रूल लागू हुआ है और दोस्तों वैकेंसी थोड़ा ज़्यादा ही आएगी। फिर भी दोस्तों जो भी आएगी आपको उसके लिए तैयार रहना है, ठीक है। पोस्ट कौन सा है दोस्तों, तो सब इंस्पेक्टर है, नॉन गैस्टेड की पोस्ट है, डायरेक्ट भर्ती होगी दोस्तों सब इंस्पेक्टर पे। एक चीज आपको कह दें, यहाँ पर डायरेक्ट भर्ती में 90% दोस्तों होगी और 10% जो होगा ना वो प्रमोशन से किया जाएगा, 10% प्रमोशन वाले आ जाएंगे। अब देखिए क्वालिफिकेशन, तो जैसे नॉर्मल bihar daroga में रहता है दोस्तों वैसे इसमें भी ग्रेजुएशन मांगा गया है या समकक्ष किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से। आपके पास अगर ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप अन्य शर्तों को पूरा करते हैं तो आप एलिजिबल हैं। एज की बात करें दोस्तों, जो रूल लागू हुआ उसमें एज की बात तो नहीं कही गई है, लेकिन कहा गया है कि जो बिहार अवर निरीक्षक की जो रूल्स हैं उसके अकॉर्डिंग ही आ, मतलब एज रहेगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें ऐसे तो न्यूनतम आयु 20 वर्ष और अधिकतम 37 वर्ष दोस्तों मेल के लिए रहेगा। फीमेल के लिए दोस्तों न्यूनतम 20 वर्ष, 40 वर्ष अधिकतम रहेगा। ये अनरिजर्व में जो लोग आते हैं। बीसी और ईबीसी दोस्तों इसमें देखें तो मेल के लिए दोस्तों 20 न्यूनतम है और 40 अधिकतम है और फीमेल के लिए भी दोस्तों यही रहेगा। एसटी और एससी में देखें दोस्तों तो मेल फीमेल के लिए न्यूनतम 20 वर्ष और 42 वर्ष रहेगा अधिकतम। ये आपको जो है वो एज क्राइटेरिया देखने को मिल सकता है। आपको इसके अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी भी करनी है अगर आप इसमें आते हैं तो। फी की बात करें दोस्तों तो फी भी उसी तरह का रहने वाला है, 700 मेल के लिए ऑल, चाहे कोई भी।
कैटेगरी वगैरह से हो, जो भी हो, या बिहार राज्य से बाहर के अप्लाई करते हैं उनके लिए भी। और 400 दोस्तों रहेगा एस सी, एस टी और फीमेल महिलाओं के लिए, जो है फीमेल के लिए आपको ये फी देखने को मिल सकता है। एग्जाम की बात करें तो एग्जाम है दोस्तों पीटी और मेंस। तो दोस्तों यहाँ पर जो है ही बदलाव ज़्यादा देखने को मिला है, क्योंकि पीटी और मेंस में पूरी तरह से इसके लिए अलग ही परीक्षा पैटर्न बनाया गया है, जो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बिहार सरकार के गृह विभाग आरसी शाखा द्वारा इसे अधिसूचित किया गया है। और दोस्तों इसमें नियुक्ति से संबंधित सारी बातें बताई गई हैं। जो मेन बात है दोस्तों यहाँ पर कि परीक्षा किस तरह से होगी वो देखते हैं। बाकी तो इसमें डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की बात कही गई है और अन्य जो उम्र वगैरह है, शारीरिक मापदंड है, शारीरिक दक्षता है, वो सब की बात कही गई है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले देखें कि जो परीक्षा होना है वो किस तरह से होगा। तो देखिए यहाँ पे परीक्षा के बारे में बात किया गया है। तो देखिए लिखित परीक्षा, लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी दोस्तों, यानी पीटी और मेंस, यानी प्रारंभिक मुख्य परीक्षा। प्रारंभिक परीक्षा में आपको दोस्तों वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे और उसमें 200 अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा दोस्तों, उसमें 100 प्रश्नों की संख्या रहेगी। परीक्षा की अवधि कितने हैं तो 2 घंटों की होगी दोस्तों, और सही आंसर अगर आप देते हैं तो 2 अंक दिए जाएंगे। अब दोस्तों bihar daroga में जो पीटी होता था उसमें आपको सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दे पे ही पूरा पेपर रहता था, लेकिन यहाँ जो विशेष शाखा के लिए दरोगा के पोस्ट हेतु यहाँ पे पूरा बदल दिया गया है सिलेबस। तो देखिए सिलेबस में क्या है, अंग्रेजी पूछा जाएगा, सामान्य ज्ञान रहेगा दोस्तों, हिंदी भाषा ज्ञान भी एक ऐड हो गया है इसमें, तर्क शक्ति एवं समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न आपको पूछे जाएंगे। यानी पूरी तरह से ये बदलाव है दोस्तों। इसमें क्वालिफाइंग कितना पर होगा तो 30% आपको कम से कम अंक लाना है मुख्य परीक्षा के लिए। अब देखिए प्रारंभिक परीक्षा के आधार पर रिक्तियां कितना है तो 10 गुना ही दोस्तों रिजल्ट मुख्य परीक्षा के लिए दिया जाएगा, जबकि bihar daroga में 20 गुना रिजल्ट आता था, तो यहाँ पर उस तरह की बात नहीं है। और उसके बाद देखें मुख्य परीक्षा में क्या क्या होगा, तो प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर दिया जाएगा। और इसमें भी 2 पत्र है दोस्तों, यानी आपको दो, दो पेपर इसमें भी लिखना है। प्रथम पत्र दोस्तों जो है वो आपको वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय होगा, 3 घंटे का वक्त है, 200 क्वेश्चन रहेंगे और प्रत्येक सही उत्तर के लिए 1 अंक मिलेगा दोस्तों, ठीक है। और गलत के लिए 0.25 अंक काट लिया जाएगा। और द्वितीय प्रश्न 60 मिनट का होगा। तो दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ पे पूर्णांक कितना है द्वितीय प्रश्न का, तो 50 अंकों का है, ठीक है। परीक्षा का विषय एवं प्रकार इस तरह से है, देखिए ये देखिए। और इसमें जो फिजिकल के लिए होगा दोस्तों वो 3 गुना होगा, उसमें 6 गुना होता था, इसमें 3 गुना ही जो है फिजिकल के लिए आ, मतलब रिजल्ट दिया जाएगा। तो देखिए जो वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय परीक्षा दोस्तों, उसमें देखिए प्रथम पत्र जो मेंस की होने वाली है 200 अंकों की होगी, तीन घंटे की, और 200 अंक इसके रहेंगे। और इसमें क्या पूछा जाएगा, तो पहला देखिए समान अध्ययन एवं समसामयिक घटना, तो दोस्तों इसका वेटेज ज़्यादा है, 50 अंक इसके रहेंगे क्वेश्चंस। गणित जो पूछा जाएगा दोस्तों तो उसमें 40 अंकों का, तो ये दोनों 90 अंक का तो ऐसा ही हो गया। उसके बाद तार्किक एवं विश्लेषणात्मक योग्यता देखें तो 40 अंक ये भी है दोस्तों। उसके बाद अंग्रेजी भाषा 20 अंक, हिंदी भाषा भी 20 अंक, और बिहार के जो इतिहास वगैरह है दोस्तों वो सामान्य ज्ञान है वो पूछा जाएगा 30 अंकों का, ठीक है। और नेगेटिव के लिए तो बताएं दोस्तों कि जीरो दशमलव दो पाँच डिडक्शन होगा इसमें, ठीक है। अब देखिए द्वितीय पत्र किस तरह से है, तो द्वितीय पत्र जो होगा दोस्तों वो पचास अंकों का होना है, एक घंटा समय मिलेगा और पचास अंक ही निर्धारित है, एक क्वेश्चन के लिए एक अंक है। हिंदी निबंध आ गया दोस्तों, तो पंद्रह अंक का यही है। अंग्रेजी निबंध आ गया पंद्रह अंक का, यानी हिंदी और अंग्रेजी में ऐसे लिखना पड़ेगा दोस्तों, यानी हिंदी और अंग्रेजी में अब आपको मजबूत होना है तभी इसमें रिजल्ट हो पाएगा। उसके बाद अंग्रेजी संक्षेपण आ गया, एक और अंग्रेजी का पार्ट आ गया संक्षेपण, तो दस अंक का दोस्तों। और हिंदी से अंग्रेजी अनुवाद यानी ट्रांसलेट करना है, हिंदी से अंग्रेजी में लिखना है दोस्तों, तो ये भी दस अंकों का हो गया। यानी अब कहीं ना कहीं दोस्तों जो bihar daroga में एक हिंदी का पेपर होता था और दूसरा जो है सामान्य अध्ययन का पेपर होता था, इसमें इतिहास भूगोल जो भी सब पूछा जाता था, यहाँ पर वो बात नहीं है। द्वितीय जो पत्र है दोस्तों उसमें पूरा हिंदी और इंग्लिश का ही मुख्य रोल जो है वो रहने वाला है, तो आपको इसकी तैयारी अच्छे तरीके से करनी होगी इस पोस्ट पे नियुक्ति होने के लिए, ठीक है। बाकी दोस्तों अन्य जो चीज़ें हैं वो एडवर्टीजमेंट में जब आएगी तो आपको बिल्कुल पता ही चल जाएगा क्या है। लेकिन जो जो पहले मैंने बातें बताई और ये सिलेबस है, ये सबसे आपको एक हेल्प मिलने वाला है जिससे कि आप अपनी तैयारी को अभी से ही स्टार्ट कर सकें। तो सैलरी कैसा रहेगा, तो सैलरी दोस्तों लेवल सिक्स की रहने वाली है और अलाउंसेस, जी हाँ दोस्तों, ऐसे bihar daroga में जो अलाउंसेस मिलते हैं उससे इसके अलाउंसेस में थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि दोस्तों ये स्पेशल ब्रांच का है और स्पेशल ब्रांच की पोस्ट होने की वजह से इसके अलाउंसेस ज़्यादा रहेंगे, तो अच्छी खासी सैलरी जो है दोस्तों इसमें रहने वाली है। अभी जो वैकेंसी की बात करते हैं दोस्तों, तो अभी जो रूल में बताया गया कि एक अप्रैल जो है वहाँ पर एक अप्रैल से जो बाद का समय है उसमें आपको इसकी अधियाचना जो है वो भेजी जाएगी, कितने वैकेंसी वहाँ पर मौजूद है, वो सारी चीज़ें होने के बाद जो है इसकी वैकेंसी निकाली जाएगी। लेकिन दोस्तों अभी थोड़ा देर हो सकता है क्योंकि इलेक्शन है और अभी जो है वो इलेक्शन का टाइम है और उसमें थोड़ा देरी हो सकता है, तो वैकेंसी तो बिल्कुल ही आ सकती है। और लगभग दोस्तों जून जुलाई के बीच में ये कह सकते हैं कि इसकी आने की उम्मीद रहेगी। तो आप उसके अकॉर्डिंग तैयारी करते रहिएगा, जब भी आ जाए आपके लिए पहले से मौका बना रहेगा, आप सक्सेस ज़्यादा आपके चांसेस रहेंगे होने के। तो इस तरह से अभी प्रमोशन किस तरह से होगा दोस्तों, तो पूरा रूल में बताया ही गया है कि पहले तो आपका जो रिक्रूटमेंट होगा वो सब इंस्पेक्टर पे हो जाएगा, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट जो प्रमोशन मिलेगा दोस्तों इंस्पेक्टर में, ठीक है, इंस्पेक्टर में मिलने के बाद अगला प्रमोशन होगा डीएसपी में दोस्तों, और डीएसपी के बाद दोस्तों सीनियर डीएसपी आपका प्रमोशन होगा। ये तीन अभी बनाए गए हैं, बाकी जो जिस तरह से एज रहता है उसके हिसाब से आगे प्रमोशन मिलता जाता है, ठीक है। तो फिलहाल जो रूल में यही तीन की बात की गई है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये पूरा का पूरा जो है वो इससे संबंधित जो बातें हैं जो आपको मैंने बता दी है, आप इसके अकॉर्डिंग बिल्कुल तैयारी कर सकते हैं। जिस तरह का एग्जाम है उसके हिसाब से आपको तैयारी करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों bihar daroga और ये स्पेशल ब्रांच का जो दरोगा है, दोनों के जो exam pattern है वो बिल्कुल ही डिफरेंस हो गया, क्योंकि उसमें जो है पेपर टू किस तरह से होता था, एक सामान्य अध्ययन का पेपर, एक हिंदी का पेपर हो जाता था, और पेपर वन जो है वो सामान्य ज्ञान और समसामयिक मुद्दे पे आता था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों पूरा पेपर ही दोनों चेंज है। फिजिकल में तो दोस्तों ज़्यादा बदलाव देखने को आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि फिजिकल लगभग लगभग जो है दोस्तों वही रहने वाला है। कुछ चेंजिंग होगा तो हो सकता है, लेकिन ऐसे मेरा मानना है कि फिजिकल में कोई बदलाव देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि दोनों ही दोस्तों वो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट के लिए ही फिजिकल है इस तरह से। तो उम्मीद है दोस्तों कि आपकी सारी बातें समझ में आ गई। फिर के फिर भी आपके मन में अगर कुछ क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी अन्य अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।